लीला का अर्थ क्या है? आखिर क्यों भगवान लीला रचाते हैं? हिंदु धर्म ग्रांतों में भगवान द्वारा रचाए गई ऐसी कई अगूत लीलाओं का बढ़नन मिलता है श्री कृष्ण की प्रेम लीला, रास लीला, देविदेवताओं की ऐसे समय समय पर ऐसी कई लीलाय रचाई है परंतु इन लीलाओं का अर्थ क्या है, लीलाओ आखिर रचाते क्यों थे, इनका उद्देश क्या होता था, आईए जानते हैं कि लीलाओ से जुड़ी कुछ रोचक बात है, लीला का अर्थ होता है क्रिडा, खेल, लेकिन लीला वास्तविक नहीं होती, परंतु उसमें एक सत जोते हैं गटना अवश्य आधारित होती है, भगवान ऐसी लीला आय रचाते हैं और उसमें मनुष्य को शामिल करते हैं क्योंकि भगवान रचित इन लीलाओं में मनुष्य को सही घ्ञान और सही मार्ग प्राप्ति हो सके, इसलिए जैसे श्री कृष्णे ने राधा से प्रेम करके हमें दुनिया को प्रेम का सही सीख दी भगवान श्री राम ने शबरी के जूटे बेर खाकर भगवान और भगत के बीच में प्रेम के भाव को दर्शाया है ऐसे में लीला है का उद्देश ही यही है कि भगवान और भगत के बीच में एक संबन इस्थापित करना इसलिए कहते हैं कि गीता और रामायन जैसे धार्मिक ग्रंतों को पढ़ने से हमारे मन में शांती मिलती है और मांसिक विकास होता है हर समस्या का समाधान हो भी घर बैठि हम करेंगे हर समस्या का समाधान लुव और रओबब्लम हो यह मनाँ चाहते हैं अपने घर पर जीबात हो टाइवोज प्रॉब्लम हो यह पाना चाहते हैं अपना भघा हुआ हूँअअुछ पैंहूह वशी करन ब्लेट मेशेग्या हुँआ हूँ आपको प्यार क सिके अचर्मेश यह पाना चाहते हैं चटकर्गा अपनी Śोचिल से इन शर्मिस्योग कदा हैं हमारे पास झाल झाल झाल